हाई लो फ्रेंज गुड मॉर्निंग अदाप परनाम नमस्कार और सत श्रीकाल फ्रेंज मैं आगी उच्छत पे अज है संडे का देन तो मैंने सुचा दिन में बहुत दूप रहती है है अब सुबह के शेवजे है दिन में बहुत दूप रहती है तो मैं वीडियो नी बना पती तो मैंने सोचा विया चे वजेह सुबह knitting וदियो में सुबह में बना लेते हैं सुबह कई कि यह जे देखें को दुखती में यह इतनी दूप हो रった कि छे बजे मानो इतनी धूप है तो दिन में क्या होगा खाल होगा तो हमारे पवद्धे यह दिखे जी बहुत सारे जो कोलियस हैं जो सौफ्ट प्लांट है वो खतम हो गए है तो कुछ-कुछ है भी यह मेरा कटिंग का पुर्शन है जहां मैं चोटे पवद्धे रख देती हू तो फ्रेंड्स बगवान का बहुत-बहुत शुक्रिया है जिसने इतने खुबसूरत सुबह का जो अगाज कर दिया है तो आईए फ्रेंड्स हम संडे अपडेट में यह देखें जो भर-भर के पानी डालते हैं जो छोटे प्लांट होते हैं चोटे पौदे इसमें पानी इसको लग गई है तो इस जिसमें मिट्टी कम होती है सुखता भी जलती है और ज्यादा पानी ओवरवाटरिंग भी इसको हो जाती है जाती है हम शुरुआत करते हैं आज हम पानी डालेंगे कॉद दिखाओंगी यह दिखें यह मेरे सूख गया कोचिया पाहा दीवार पे पड़े थी तो मैं यह दर लेंगा यह मेरी जो बेल है कॉदू की बेल थी यह देखें यह वी सूख कर रखी है यहां से मैं इसको काट दूग तो बाकी की पिछली ठीक है, यह देखें मेरे प्लांट को, यह ग्रीन अट के निचे है, यह अच्छे से चल रही है, तो यह देखें, जी, सुबह सुबह आप सब को, अजी, सुबह मवारक हो, यह फूलों के साथ, यह देखें, यह बॉगन दिला है, इस पो अच्छे से फूल आ रहे हैं, यह देखें, अभी हम फानी डालेंगे इनको, यह कल का फानी डाला है, यह देखें, अभी तक है, इसमें ग्रीन नेट की वज़ा से, तो यहां नहीं है यह देखें, यह देखें, यह मेरे प्लाट दूप में है, फुल सन में है, सुबह सुबह इतनी सारी दूप आ रहे हैं, यह देखें, यह फॉर्चू लाका के हैं, यह क्या बोलते हैं इसको, कैटिस हैं, यह बॉगन मिला है, यह बॉगन मिला देखें, कितना ग्रीन है, पर यहां में आती ही मेरे को शुरू हो जाती है इनकी यह हमारा है मोग्रा जिसको मैंने चौड़ वीडियो में डाला था अब इतने सारे फूला जो इसके किल रखे हैं अब मैं कड़ी हूं वहां पे पूरी खुश्भू आ रही है यह तो मैंने कई बार दखाया मेरी मोग्रा है यह दिखें यह मेरी मदुमालती की बेल है कि कटिंसे ग्रो की की दो तीन साल होगे इसको फ्लावरिंग नहीं ही हो सकता है इस बार हुई मैं ऐसे से देखती रहती प्लावरिंग नहीं हो आिरह नहीं हो यह तक है कियो दिखें मेरे इतना बड़ा मुपका का पलाड है कि इसके स्टाम कितने हूंक ह्या एकने मथुमाल भरकि अजिक हैंगे यह को में प rappers बेल होsınız देखें जैसे उतकि मेर ही मोट्सम की मैं इलगाम ऑद्सक्या को चाराएं इसका प्लावरिंग यह जो चोटी जो नियू ग्रॉट उता रहे हैं इसकी फ्लावरिंग आई गी है मद्व मल्टी का प्लावरिंग इनको फ्लावरिंग हुई है और इस फार अभी तक नहीं है यह मेरा संदुरुपा का प्लाउट है चाहे दूप में सूखर है इसके पत्ते देखे और फिर भी फ्लारिंग हो रही है इसके इसके नीचे जो इसका ड्रम है इसमें यह हो रही है प्लाउट शिवंति के इसको गुढल आना कि अब बूएते हैं इसको मेरे का इसको नाम बूल गया वो है सद्धियों में खिलते हैं जो यह हमारा है पनीर अब प्रेंड से पानी डालते हैं आपको दिखाती हूं यह दिखें यह मेरी सब प्लाउट है यहलो बेल के बड़े बड़े चांदनी है चांदनी को कम फूल आ रहे हैं इसको दूख बहुत लग रही है आजाएंगे एक दूर जन में आ जाते हैं पता इस की प्रूनिंग नहीं करते तो क्या होता है इसकी जो सीडे फली बनने लगती है इसलिए मैंने आप उपर से जो फ्लारिंग हो गई उसको मैंने काट दिया है फिर जैर्ड का पुशिन है यह देखे जे दिखें, यह मेरा गोंफरीना का प्लांट एक प्लांट है दिखें, यह भी प्लांट है, इतना बड़ी है लगता है और इसके निचे रेड्ट लेटाना के प्लांट है, यह पॉर्शन है दो नहीं कॉर्णना, वहाँ भी कटिंग रखी है, निकी-निकी, इस तरह से है फु यह देखे, अभी बहुत सुबह है न, यह गुडल की प्लाइट है, अभी किले नहीं है, यह मेरा लाइट कलर का है, और यह पिंक का है, यह फूल दिल में किलेंगे, अभी दूपनी निकली है, यह देखे, यह मेरा जो है, अभी ट्रेलिंग कर रहे हैं, अभी थोड़ी जगह रहती है, इसको नीचे तकाना है, सो फ्रेंट आप वाटिंग कर देते हैं, फ्रेंट वाटिंग से पहले हम आपको हमारे डी आईवाई दखा दे, यह नारियन चैल, इसमें मैंने ग्लास डाल के रखा था जब यह ग्रीन था, तो ग्लास मैंने निकाल दिया है, ग्रीन था, नीचे चिपक जाता है, जैसे और दुखतियों वह चिपके हुए है, इसके उपर मैंने यह फेस बना दिया, और जब ग्रीन था था भी इसमें मैंने होल भी कर लिये थे, जब सूख जाता है तब मुश्क तो यह देखें, यह पूरा बंद हो गया है, यह देखें, इसका भी फेस बनाया है, मैंने, यह देखें, नारियल चल्ड है हमारे, जो पानी पीकर बचते हैं बाद में, आप यह देखें, इसके पर भी फेस बनाया है, इसमें गिलास डाला था मैंने, तो यह इसका मुँआ ज इसमें सुराख तो मैंने कर लिये थे फर ग्लास नहीं डिलाओ इसमें कोई कील डालके रखें नी तो भी बंद हो जाता है जब सूख जाते हैं यह मारे नारियल प्लांट बन गई हैं यह देखें बाटल मेरे पास बहुत पढ़ी थी इनको मैंने ऐसे शेप में कटा है और इस बाटल का जैसे डिजाइन था किसी बाटल का ऐसे मैंने खाट लिया इसको इसके जो यह उपर पंक से है ना इनको में ग्रेन कलर करूंगी इन सब की डेकोरेशन बाकी है तो इसको मैंने खाली पेंट ही किया है अभी तक तो बाकी का जो काम है हो रह रह रहा इनका बाकी है इसको decoration करनी है और दखाउंगी जब जी final हो जाएगा ना इन सब bottles का final हो जाएगा वो भी दखाउंगी येकल मैंने शाम को किया तक ये ते लर की bottle भी सब में color कर दिया हैं और decoration मैं आपको दखाउंगी है आगे फर जाब watering भी कर देते हैं वीडियो बहुत लबा हो जाएगा अच्छे है ना इजे देखे नारिया जाए लगारे कितने अच्छे लग रहे हैं ऐसे खड़ नहीं रहा यह देखे कि इन सब में लगाओं गी पोर दे जो कटिंग लगा रखिए मैंने स्पाइडल गां भी किसी में किसी में मुख्या मुंगते हैं उसको टाल्टल वाईं लगाओं नहीं तो आएए फ्रैंज आब वॉटिंग कर देते हैं ज्यादा दोख ना चाहिए, दोख मोटिंग नहीं करने चाहिए, दोख से पहले-पहले हम कर देते हैं, यह दिखे फ्रेंड्स, पानी मैंने जो आ रहा है न, ड्रेक्ट वाला वो खोल दिया पानी, हमारे पोदें को भर-भर के पानी लेंगे, पानी तो सब लोग देते हैं, पर उनको साइड़ों से ऐसे पानी लेना जाहिए, ताके हमारी जो मिट्टी है, वो मिट्टी निकले न, यह चोटे-चोटी हैं इसको भी, ऐसे जो चोटे प्लाटाबना ऐसे, आगे लगाते हैं, भर-भर के पानी लेंगे, पूरा भर के देंगे सबको, यह मैंने मल्चिन भी का रखी है, मल्चिन के उपर ऐसे पानी डाल दी है, मेरे ऐसे साइड पर देना चाहिए, ताकि जो मिट्टी है, पाउट की वो ना ही ले, यह कोची है, यह कोई भरकनी परता जैसे, जैसे दोल पानी, यह मारे पॉट चोटे है, यह दीवार पे मैंने लगा रखे है, इसमें यलो बेल का प्लांड है, इसको भर देना कहिए, तो यह कोई लिखती कम है, बरके पानी लेना चाहिए, जब कमलेक्ट से पानी बाहर आने लगे, तब तक हम कोई इसको भरना होता है, ड्रेनिस से बाहर ना आ जाए, पूरा दिन तभी यह दूप जेल पाएंगे, अब यह फुल सान में है, यह शेवानती के पॉद्दे, बुल्दाओदी के, बुल्दाओदी भी होता इसका नाम बस बाद में इसको ऐसे शावरिंग कर देनी आज़े, उबरे गिल्डे हो जाएं इसको, एक बार नहला दोग पर से इनको शावरिंग दोग, उबरे प्लांट है जो, यह मेरे नेचे रखे ज़ए हैं, तोड़े सॉफ्ट है, इसमें आप, नीचे जो टब´ लेते रेते हां, इसमें पानी दीरो, इससे क्या भाटा है , ए सोटे हैं न, इनकी लिक्टी क्या है, इसमें पानी जो नमी हैं, लेते रहते हैं असमें, ए हुआ मेरे ठालीch में नङए लगाओंगी एक बार पूरे पॉर्ट भरके ऐसे भरके ना यह भर क्या है जो मेक्सिकन पुटूनिया के है कि इसके इसके बाला मेक्सिकन पुटूनिया करने बना है तो फ्रेंड्स हमारी जो वाटरिंग है हो गई है यह मैं हाली में रिपाउड किये थे यह सिंडोनियम के पलांट यह देखें यह एक्टिव हो गए हैं वरी तक कोई भी मुर्जाया नहीं है इनको मैंने छेडी प्लेस में रखा हुआ है यह देखें यह पूरी तरह से एक्ट को इनको बाहर निकल दोंगी बाकि जो भी मेरे न्यू रिपोर्ट किये होए प्लांट होते हैं उन मेरे इदर शेड में रखे रहते हैं यह मारा शिवांति का है यह भी एक्टिव हो गया है इस फ्रेंड्स मेरे सारे सभी प्लांटा जो शावर ले लिया इनने तो बहुत अच्छे से अब दिन में रहेंगे यह आप बहुत गुरुजी के रपकान के कोई भी मेरा प्लांट मरे ना इस तबती हुई गर्मी में आप वीडियो एंड करते हैं उमीद करते हूं आपको पसंद आया हो तो लाइक करना पुमेंट करना और मेरा चैनल भी सब्सक्राइब करना तो मिलते हैं फ्रेंड्स किसी नए वीडियो में नए आइडिया के साथ तब तक लिए गुडबाई टेक क्यार हैपी गर्निंग